आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं top three upcoming 125 cc bike के बारे में। जी हाँ भाई, क्योंकि अगर आपको कोई bike परचेस करनी है तो आपको पहले से गाड़ी की अपडेट पता होना चाहिए। और इंडिया में ऐसी कौन कौन सी बाइकें हैं जो 125 सीसी में कमिंग सून में है, तो उसके लिए हम है ना, तो भाई ये वीडियो को आप लोग आखिर तक ज़रूर देखना। साथ ही भाई जो चैनल है सब्सक्राइब कर लेना और भाई एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर कर देना। और बात करते हैं आने वाली तीन नई 125 सीसी गाड़ियों के बारे में। सबसे पहले बात करेंगे मोस्ट अवेटेड tvs Apache 125 के बारे में। तो भाई जो apache है ये गाड़ी आज आपको मिल जाती है इंडिया में तीन सेगमेंट के साथ। एक आती है 310, एक आती है 160 और एक आती है 200, लेकिन 125 में कमिंग सून में है। और ये बात आपको भाई क्लियर कर देते हैं कि ये गाड़ी आपको 125 4V मिलेगी, ना कि 2V। तो ये आपका डाउट क्लियर हो गया। अब बात करते हैं गाड़ी का इंजन। तो भाई आपको apache 125 में मिल जाएगा 125 सीसी का इंजन, जो कि ये गाड़ी आपको 5 स्पीड गियर के साथ मिलेगी, जिसमें कि आपको air plus oil cooled engine दिखने को मिल जाएगा। और apache 125 जो है लगभग आपको देगी 11 से लेके 12 एचपी का पावर और 11 एनएम का टॉर्क। माइलेज जो है आपको apache 125 में लगभग मिल जाएगा 45 से 50 का। स्पीड आपको मिल जाएगी 115 से 118 के बीच में। और इसका भाई जो प्राइस होगा apache 125 का वो आपको लगभग मिलेगा एक्स शोरूम बेस मॉडल का स्टार्टिंग प्राइस एक लाख दस हज़ार रुपये के आसपास तक का। और आने वाली नई apache 125 आपको जो है इस साल के आखिर तक या फिर आपको फेस्टिवल सीजन के पहले मिल सकती है। तो आप लोग चाहो तो आने वाली नई tvs Apache 125 का वेट कर सकते हो। अब बात करते हैं गाड़ी के लुक्स। तो ये आपको सेम 200 4V के जैसी मिलेगी भाई, 160 के जैसी नहीं मिलेगी, क्योंकि आपको apache 125 में क्लिप ऑन के हैंडल बार, स्प्लिट की सीट और आपको ग्रैब रेल मिल जाएंगे स्प्लिट के। और गाड़ी के जो पूरे लुक्स हैं, बॉडी पैनल्स हैं, वो आपको सेम apache 4V जैसे ही मिलेंगे। गाड़ी में आपको fully digital meter console, fully LED का सेटअप, इंडिकेटर को छोड़ के मोबाइल फ़ोन की कनेक्टिविटी, राइडिंग मोड्स, आपको ये सारे फीचर देखने को मिल जाएंगे। और इसका भाई जो इंजन है वो आपको किक स्टार्ट के साथ नहीं मिलेगा, लेकिन भाई मन में ये डाउट मत रखना कि इसका जो इंजन है वो रेडर वाला रहेगा, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, इंजन आपको नया मिलेगा।
आगे आपको मिल जाएगा सस्पेंशन टेलीस्कोपिक का, पीछे आपको मिल जाएगा ट्विन शॉक एब्जॉर्बर भाई। ये गाड़ी आपको सिंगल डिस्क ब्रेक के साथ देखने को मिलेगी। साथ ही कंपनी इस गाड़ी में आपको सिंगल चैनल एबीएस भी ऑफर कर देगी। बाकी जो है भाई आप लोग वेट करना चाहो तो कर सकते हो। तो अब जो है बात करते हैं आने वाली सेकंड गाड़ी के बारे में। तो भाई सेकंड गाड़ी जो है वो होने वाली है hero की ओर से hunk. तो भाई जो hunk है ये आपको इंडिया में 125 सीसी के साथ मिलेगी। hunk पहले इंडिया में 150 और 160 और 200 सेल हो चुकी है, लेकिन कंपनी ने डिसकंटिन्यू कर दी थी। तो अब आपको hunk को वापस से मिलेगी और hunk आज भी इंडिया में बनती है 150 सीसी में शायद, लेकिन वो गाड़ी इंडिया के लिए नहीं बनती है। hero कंपनी जो है hunk को आज भी बांग्लादेश में सेल करता है। तो भाई जो वीडियो आपको दिख रही है सेम इसी लुक के साथ hunk जो है आपको इंडिया में देखने को मिल जाएगी, जिसमें कि आपको काफ़ी हैवी लुक एंड डिज़ाइन मिल जाएगा। और भाई गाड़ी का जो प्राइस होगा वो आपको पंचानबे हज़ार रुपये से स्टार्टिंग दिखने को मिल जाएगा। और कंपनी जो है इस गाड़ी में आपको दो वेरिएंट लॉन्च करके देगी भाई। पहला वेरिएंट होगा सिंगल डिस्क और दूसरा वेरिएंट होगा नॉन डिस्क, ऐसा कंफर्म नहीं है लेकिन। और bike का जो भाई इंजन है कंपनी वो आपको नया इंजन देगी भाई। इंजन आपको एक्सट्रीम और सुपर वाला नहीं मिलेगा। इंजन जो है भाई वो आपको फाइव स्पीड गियर के साथ मिलेगा, जो कि आपको एयर प्लस ऑयल्ड कूल्ड मिलेगा और इसमें आपको नया इंजन मिलेगा भाई, फिर से कह रहा हूँ। और जो है bike में आपको लगभग 12 एचपी का पावर और 11 एनएम का टॉर्क देखने को मिल जाएगा। बाकी जो है भाई ये थोड़ी सी सस्ती रहेगी वो आपको पता चल चुका है। और इसमें जो है भाई आपको सेमी मीटर कंसोल देखने को मिल जाएगा, जैसा कि आपने वीडियो में देखा अभी। और इसमें जो है भाई कंपनी आपको प्रोवाइड कराएगी हेलोजन का सेटअप, यानी कि आपको हेलोजन के हेडलैम्प, हेलोजन के टेल लैम्प और आपको हेलोजन के टर्न इंडिकेटर देखने को मिल जाएंगे। और भाई जो बॉडी के पैनल्स हैं वो आपको जो वीडियो दिख रही है सेम ऐसा ही आपको मिलेगा भाई। कलर्स एंड ग्राफिक्स में आपको फ़र्क देखने को मिल सकता है। बाकी जो है भाई टैंक आपको काफ़ी हैवी मिलेगा, जिसपे कि आपको टैंक फ्लैप मिल जाएगा भाई। जो सीट काउल है वहाँ पे आपको वन टू फाइव आर की ब्रांडिंग देखने को मिल जाएगी। बाकी जो है भाई इस गाड़ी में आपको सिंगल पीस में हैंडल बार, सिंगल पीस में सीट और आपको भाई ग्रैब रेल मिल जाएंगे। बाकी जो है ये गाड़ी आपको किक स्टार्ट के साथ शायद ना मिले। आगे आपको मिल जाएगा सस्पेंशन टेलीस्कोपिक का, पीछे आपको मिल जाएगा मोनोशॉक। आगे का भाई जो टायर है वो आपको मिलेगा 80, पीछे का भाई जो टायर है वो आपको लगभग 100 110 प्रोफाइल का मिलेगा 17 इंच के साथ।
बाकी भाई गाड़ी के जो लुक्स है वो आप चेकआउट कर सकते हो। भाई आप बताना आपको apache ज़्यादा बेटर लगी 125 सीसी में या फिर hunk. और भाई hunk जो है 125 सीसी में आपको तीन महीने के अंदर अंदर मिल सकती है, लेकिन भाई ये कंफर्म अपडेट नहीं है भाई, ये एक एक्सपेक्टेड अपडेट है, तो आप लोग चाहो तो वेट कर सकते हो। तो अब जो है बात करते हैं थर्ड और लास्ट गाड़ी के बारे में। तो भाई bajaj की जो है आपको नई bike मिलने वाली है, जो कि आपको P125 या फिर आपको N125 मिलने वाली है, जिसकी की भाई टेस्टिंग इंडिया में जोरों शोरों पर चल रही है। लेकिन भाई जो वीडियोस लीक हुई है ना, उससे ये क्लियर होता है कि पल्सर में कुछ नया आने वाला है, या फिर भाई हो सकता है कि bajaj कंपनी अपनी कोई नई जनरेशन लॉन्च करने वाली हो, यानी कि कोई नया नाम आ सकता है। भाई प्लेटिना तो नहीं आएगी उस लुक में, भाई जो वीडियो मैंने देख ली है उसके भाई जो रिम्स है ना और जो डिस्क ब्रेक की प्लेट है वो तो पल्सर P150 के जैसे ही है। तो भाई कुछ कह सकते हैं कि हाँ आप N125 P125 आ सकती है, तो ये आप मान सकते हो। bike में जो है भाई आपको 125 सीसी का इंजन मिलेगा, इंजन आपको नया वाला मिलने वाला है, वो इंजन पल्सर और एनएस वाला नहीं रहेगा। पावर भाई लगभग आपको देगा 12 पीएस की, टॉर्क आपको देगा 11 एनएम का। बाकी जो है भाई लुक्स जो है वो आपको भाई अगर मैं दिखा पाया, अगर भाई मुझे इशू नहीं रहा कॉपीराइट का, तो वो डेफिनेटली मैं आपको वो वीडियो शो करने की पूरी कोशिश करूँगा। लुक्स जो है भाई वो KTM के जैसे आपको लगेंगे, हेडलाइट के एलईडी के मिल जाएंगे, और भाई जो मीटर कंसोल है वो आपको फुली डिजिटल देखने को मिलेगा। भाई गाड़ी में आपको सिंगल पीस में सीट और सिंगल पीस में ग्रैब रेल देखने को मिल जाएंगे। और भाई फ्रंट में आपको मिल जाएगी डिस्क, रियर में आपको मिलेगा ड्रम अंडरबेली, आपको एग्जॉस्ट मिल जाएगा। साथ ही भाई जो फ्रंट की डिस्क है वो ABS के साथ नहीं आएगी। जो भाई वेरिएंट देखा गया है वो नॉन ABS था। और गाड़ी का जो भाई प्राइस होगा ना वो आपको अस्सी हज़ार रुपये से लेके भाई नब्बे हज़ार रुपये के बीच में एक्स शोरूम देखने को मिल जाएगा। ऑन रोड मान के चलो एक लाख पाँच हज़ार रुपये मोटा मोटा एक्सपेक्टेड मान के चलो। बाकी जो है ये गाड़ी आपको भाई एक से दो महीने के बीच में डेफिनेटली मिल जाएगी। और भाई bajaj तो वैसे भी काफ़ी सारी बाइकें लॉन्च ऑलरेडी कर चुका है भाई, नमूने आप देख सकते हैं। तो भाई आपको कौन सी bike का वेट है वो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना भाई। पल्सर का, apache का, hunk का, कौन सी bike का वेट है वो आप बता देना। बाकी जो भाई वीडियो है लाइक कर देना। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, बाय।